आज हम जो डी I Y बनाने जा रहे हैं ये बहुत ही यूजफुल रहेगा सभी के लिए और बहुत ही आसान है बनाने में और बहुत ही कम समय में बन जाता है। और बचे हुए कपड़े से, आप पुराने कपड़े से किसी भी तरीके से आप बना सकते हैं इसको। तो चलिए वीडियो ज़्यादा लंबा न करते हुए हम चलते हैं डी I Y बनाने की तरफ, वीडियो बनाने की तरफ। तो आज हम बनाएंगे लैपटॉप का कवर, जिससे हमारा लैपटॉप सुरक्षित रहेगा, धूल मिट्टी से बचेगा।
तो हमने लिया है ये कपड़ा, जिसकी डबल करने के बाद, ये देखिए डबल है, डबल करने के बाद इसकी जो लेंथ है वो सत्ताईस इंच है, सत्ताईस इंच है। और इसकी जो चकलाई है वो सोलह इंच है। यानी कि हमने इसको लैपटॉप को रख के देख लिया और साइडों से एक एक इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है क्योंकि सिलने में हमारा जाएगा इसलिए। और ये लेंथ हमने जो है ली है डबल कपड़ा करने के बाद सत्ताईस इंच ली है, डबल कपड़ा है हमारा, उसके बाद ये हमने सत्ताईस इंच ली हुई है। आप चाहे तो इसमें लाइनिंग <clears throat> लगा सकते हैं, लेकिन हम नहीं लगाएंगे क्योंकि हमने इसमें बुकरम लगा के रखी हुई है। तो ये हमारी पहले से लगी हुई रखी थी, अभी नहीं हमने लगाई है, तो इसमें हमें लाइनिंग लगाने की जरूरत नहीं है, अस्तर लगाने की जरूरत नहीं है। तो सबसे पहले हम ये जो हमारा जिस साइड में खुला हुआ है उस साइड में हम इसको इस तरीके से मोड़ते हुए इसको ऐसे ऐसे सिलाई कर लेते हैं। तो दोनों साइडें हमारी जो है हमने स्टिच कर ली हैं और अब हमने इसको बीच से फोल्ड कर लिया है। ये देखिए इस तरीके से डबल है कपड़ा फिर से। अब हम इसको सेंटर से फोल्ड करेंगे, इस तरीके से फोल्ड करेंगे इसको पूरा। तो ये देखिए सेंटर से भी हमने इसको फोल्ड कर लिया है। सेंटर से फोल्ड करने के बाद हम इसकी जो बंद साइड जो है ऊपर, ओपन साइड ये है नीचे, और जो बंद साइड है ऊपर, वहां पे हम इसको थोड़ा सा, अगर हम इसका माप करते हैं तो टू इंच टू इंच पे हम इसको ये लिया है टू इंच और इधर लिया है हमने थ्री इंच, और इसकी हम कटिंग कर देंगे इस तरीके से, ऐसे ऐसे।
अब इसको दोनों साइड से स्टिच कर लेंगे, ये साइड पूरी और ये साइड, साइड दोनों साइड वाली, ये साइड पूरी और ये साइड। तो दोनों साइड में हमारी सिलाई हो चुकी है, इधर भी और इधर भी। अब इसको जो ओपन साइड है उधर से हम इसको सीधा करेंगे। तो हमने इसको सीधा कर लिया है और ये अभी हमारा कुछ इस तरह से दिख रहा है। ये आ, ये देखिए इस साइड में हमने कटिंग की हुई थी और एक ये अभी हमारा एक थैला सा बन गया है ना, थैला सा बन चुका है। अब हम इसको क्या करेंगे, अब जिधर ओपन है जिस साइड में, वहां से हम इसका माप करेंगे और हम यहाँ पे ग्यारह इंच पे एक सिलाई लगा देंगे बीच में। इस तरीके से हमें इस तरीके से यहाँ तक सिलाई हमें लगा देनी है। तो हमने ये जो माप लिया है हम दोनों साइड में वहां पे मार्क कर लेंगे इस तरीके से। अब यहाँ पे हम एक सिलाई लगा देंगे। तो ये सिलाई हमारी लग चुकी है। अब यहाँ से हम इसको ऐसे पलट देंगे इस तरीके से, इस तरीके से पलट के, और एक सिलाई हम यहाँ पे इसको ऐसे लगा देंगे, ऐसे खोलेंगे इसको उल्टा करके ऐसे, और एक सिलाई हम यहाँ पे लगा देंगे। तो यहाँ पे हमारा ये ज्वाइंट हो जाएगा। तो ये अभी हमारा कुछ इस तरह से दिख रहा है। ये देखिए एक थैला नुमा हो गया है, ये देखिए। तो इसमें ये एक पॉकेट और दो पॉकेट, ठीक है। तो अभी हमारा ये कुछ इस तरह से दिखेगा, इस तरह से दिखेगा, ठीक है। अब इसको हम थोड़ा सा डेकोरेट करने की कोशिश करेंगे। और ये जो दूसरी वाली पॉकेट है, दूसरी वाली, इसमें हमारी ये चीजें जो इसकी होती है ये चीजें रख जाएंगी। तो चलिए अब हम इसको थोड़ा सा डेकोरेट करने की कोशिश करते हैं।
तो ये है इसका फाइनल लुक। चलिए देख लेते हैं लैपटॉप रख के कैसा लग रहा है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, कुछ भी नहीं लगता है सब्सक्राइब करने का, फ्री में होता है। तो कैसा लगा हमारा लैपटॉप का कवर, ये देखिए एक पॉकेट में रख गया हमारा लैपटॉप और एक में रख गई ये हमारी डोरी लीड जो भी है। और बस इसको अब मैं यहाँ पे एक बटन और लगाऊंगी जो कि बंद करके और बटन लगा दो। तो ये था आज का हमारा D I Y. Please comment करके जरूर बताइएगा। और अगर आपके घर में भी है लैपटॉप तो बिल्कुल बनाना मत भूलिएगा इसको, क्योंकि इससे क्या है कि हमारी चीज़ जो है सुरक्षित रहती है और सालों साल चलती है, गंदी नहीं होती है और रखी हुई भी हमारी चीज़ जो है अच्छी लगती है। थोड़ा सा अगर हम किसी भी चीज़ को डेकोरेट करके रखते हैं तो अच्छा लगता है और हमारा जो लैपटॉप है वो भी सुरक्षित रहेगा, गंदा नहीं होगा। तो ये था आज का हमारा डी I Y. फिर मिलते हैं न्यू डी I Y के साथ, न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye.